पपीते के झाड़ों में जब भी उसके अंदर papita आता है तो जनरली ये देखा जाता है कि उसके अंदर white bugs भी साथ में आ जाता है। तो इसको कैसे ठीक करें, आज इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम है Aditya Gilke and I am the owner of this Amazon Park nursery और पिछले एक साल में मैंने हज़ारों लोगों की मदद करी है अपने यूट्यूब चैनल से उनके प्लांट्स की केयर करने में। तो आइए जानते हैं कि कैसे इन white bugs से डील किया जाए। तो देखिए, पपीते का झाड़ जैसे कि आप खाते हैं papita, तो आपने इसको 100% ऑर्गेनिक रखना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तो आपने क्या करना है, इसके अंदर टफगर स्प्रे नहीं करना है, आपने सारी ऑर्गेनिक चीज़ें ट्राई करनी है। तो सबसे पहले आप क्या स्प्रे करेंगे इसके अंदर, देखिए ये सफ़ेद सफ़ेद आपको बग्स नज़र आ रहे होंगे, ये इसके अंदर लग जाते हैं, अपने आप ही लगते हैं हमेशा, है ना। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने जो है इसके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे करना है। अगर आपको नहीं पता है कि नीम ऑयल क्या होता है, इसको कैसे स्प्रे करते हैं, तो हमारा मैं आई बटन दे दूंगा यहाँ पर आसपास आपको दिख जाएगा, अब वो वीडियो चेक कर सकते हो कितना क्वांटिटी कितने प्रपोर्शन में यूज़ करना है, मैं सब उसमें बता चुका हूँ ऑलरेडी। तो आपने इसके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे करना है सबसे पहले, और तभी करना है जब फ्रूट आ जाए। फ्रूट आने से पहले स्प्रे नहीं करना आपने, जब उसके अंदर बग दिखे तभी स्प्रे करिएगा, अननेसेसरी स्प्रे नहीं करना आपने। तो वो आप स्प्रे करेंगे तो white bugs उससे ख़त्म हो रहे होंगे, और फिर भी ना हो तो एक बार हल्दी उसके ऊपर थोड़ी सी डाल के देखिएगा, ठीक हो जाएगा। और अगर फिर भी ठीक ना हो तब आपने केमिकल पे जाना है। अननेसेसरी केमिकल कभी भी खाने वाली चीज़ों में आपने नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि वो चीज़ें आप खाते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से, तब तक के लिए चलते हैं, अलविदा, गुड बाय।